Hello students, this is your science class. तो बच्चों आज हम बात करने वाले हैं जो नाइन चैप्टर हमारा हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन चला हुआ है, उसमें हेरिडिटी के लास्ट कंसेप्ट की, that is Sex Determination. तो बच्चों अगर हम पर्टिकुलर किसी भी ऑफस्प्रिंग के सेक्स को डिटरमाइन करते हैं तो वहाँ पर हमारे दो फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। फर्स्ट है एनवायरमेंटल फैक्टर, सेकंड है जेनेटिक फैक्टर। एनवायरमेंटल फैक्टर में क्या होगा बच्चों, एनवायरमेंट के बेसिस पर पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म का जो सेक्स है वो डिटरमाइन हम करेंगे। कुछ एनिमल्स के अंदर जो टेम्परेचर है जिस पर उसके फर्टिलाइज्ड एग्स को रखा जा रहा है वो डिसाइड करते हैं पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म का जेंडर, यानी कि एग ले करने के बाद उन एग्स को कितने टेम्परेचर में रखा गया, हायर टेम्परेचर में है, लोअर टेम्परेचर में है, इस बेसिस पर डिसाइड होता है कि वो हायर और लोअर टेम्परेचर के बेसिस पर कि, अ, मेल, अ, जो वहाँ पर है जेंडर होगा या फीमेल जेंडर होगा। इसमें टर्टल का एग्जाम्पल आप कर सकते हैं। टर्टल के अंदर एनवायरमेंटल फैक्टर्स बेसिस पर ही जो जेंडर है वो डिसाइड होता है। उसके बाद बच्चों जेनेटिक फैक्टर्स हैं, लाइक ह्यूमन बींग्स के अंदर हमारे अंदर पर्टिकुलर जो, अ, ये चीज़ें डिटरमाइन किससे होंगी, जो जेंडर किससे डिटरमाइन होगा वो होगा क्रोमोसोम्स के थ्रू, पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स, और जिन पेयर ऑफ क्रोमोसोम के थ्रू ये डिटर्मिनेशन हम करते हैं that is called sex chromosomes. Okay, उन क्रोमोसोम्स को हम सेक्स क्रोमोसोम्स कहेंगे। यहाँ पर फीमेल के अंदर एक्स एक्स एंड मेल के अंदर एक्स वाई पेयर प्रेजेंट होता है। आगे बच्चों हम बात करें अगर इसमें क्रॉसिंग की, तो बच्चों टोटल हमारे अंदर 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। इन 23 में से बच्चों 22 क्रोमोसोम पेयर्स को हम ऑटोसोम्स कहेंगे और जो लास्ट पेयर है क्रोमोसोम का उसे हम सेक्स क्रोमोसोम कहेंगे, जो डिसाइड करता है हमें किसी भी, अ, पर्टिकुलर इंडिविजुअल के जेंडर को डिसाइड करने में। जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया था, फीमेल के अंदर X X pair and male के अंदर एक्स वाई पेयर प्रेजेंट होगा। उसके बाद, अ, ह्यूमन बींग्स के अंदर अगर हम डिटर्मिनेशन को पढ़ते हैं तो पेरेंट्स में बच्चों पहले हम फादर में एक्स वाई पेयर और मदर में एक्स एक्स पेयर लेंगे। उसके बाद गैमेट फॉर्मेशन में X Y and X X ये सेपरेट हो जाएँगे मेंडल्स लॉ के अकॉर्डिंग। उसके बाद जब जाइगोट, अ, किस तरह से फॉर्मेशन होंगी, यहाँ पर गैमेट्स कैसे फ्यूज़ करेंगे, तो एक टाइम पर बच्चों फादर से एक ही क्रोमोसोम आएगा और सेम टाइम पर एक ही क्रोमोसोम मदर से आएगा। तो यहाँ पर X X same as it is, अगर यही क्रोमोसोम और सेम फीमेल का दूसरा क्रोमोसोम आता है तो फिर, अ, अगेन एक्स एक्स क्रोमोसोम हमारा यहाँ पर रहेगा। अगेन जो मेल के अंदर एक, अ, वाई क्रोमोसोम और फीमेल के अंदर से, फीमेल के अंदर से बच्चों हमारा जो एक्स क्रोमोसोम है ये रहेगा X Y, same as it is again ये Y and X chromosome X Y, यानी कि 50% प्रोबेबिलिटी है फीमेल चाइल्ड की, 50% प्रोबेबिलिटी है मेल चाइल्ड की। यहाँ बच्चों आपने एक चीज़ नोटिस करनी है कि क्रॉसिंग के अंदर, अ, फादर के अंदर से दोनों टाइम अलग अलग chromosomes, one time X another time Y, लेकिन मेल, अ, जो मदर है फीमेल है उसके अंदर से, अ, बोथ टाइम्स एक्स क्रोमोसोम ही ट्रांसफ़र होंगे, फ्यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हम एक कंक्लूजन डिस्कस कर सकते हैं।
This shows that half the children will be boys and half will be girls. <clears throat> All children will inherit an X chromosome from their mother regardless whether they are boys or girls. यानी कि आधे जो चिल्ड्रन हैं, हमें पता है फिफ्टी परसेंट बॉयज़ और फिफ्टी परसेंट गर्ल्स की प्रोबेबिलिटी रहेगी, और सभी के सभी जो चिल्ड्रन हैं हमेशा एक्स क्रोमोसोम ही उन्हें मिलता है उनकी मदर से, चाहे वो बॉयज़ हैं चाहे गर्ल्स हैं। यानी कि मदर यहाँ पर सेक्स चिल्ड्रन, जो सेक्स है चिल्ड्रन का, उसमें जो मदर है वो रोल प्ले नहीं करती डिटरमाइन करने में, फादर के ऊपर जो डिपेंडेंसी यहाँ पर रहेगी। तो ये टॉपिक बच्चों आज आपने कर लेना है, इसमें कोई भी डाउट है आप बता देना। उसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर है जो हमारा वो डिस्कस करेंगे। इवोल्यूशन का जो टॉपिक है हमारा वो इस बार डिलीट हो चुका है। तो ये हेरिडिटी के सभी कंसेप्ट्स आपने बच्चों अच्छे से पढ़ लेने हैं, इनको नोट डाउन कर लेना है। कोई भी डाउट आता है आप बता देना, हम दोबारा डिस्कस कर लेंगे।